अगर आप ब्रांच लोन एप्लीकेशन के यूज़र हैं तो आपको ये वीडियो ज़रूर देखना चाहिए। इस वीडियो में कुछ पॉइंट को आपको बताने वाला हूँ कि इसमें क्या एक मिस्टेक होता है और मेरे से क्या मिस्टेक हुआ वो मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ। जैसा कि हम लोग आमतौर पर क्या करते हैं कि जब हम कोई इसमें से पेमेंट यूज करते हैं, जो हमारा अमाउंट होता है वो यूज कर लेने के बाद हम उसको रीपेमेंट कर देते हैं ताकि हमारा जो लिमिट है वो इंक्रीज़ हो जाए। लेकिन ऐसा काफ़ी कम समय होता है। हालांकि अधिकतर ये लोग कर ही देते हैं लिमिट को इंक्रीज़, लेकिन मेरे साथ एक प्रॉब्लम हो गया इसमें, जो कि आपको मैं इस वीडियो में बता रहा हूँ। तो इस वीडियो को ज़रूर लास्ट तक देखिएगा। इसमें हुआ क्या कि मुझे कुछ अमाउंट का ज़रूरत था, इसलिए मैंने इससे पैसे कुछ लिए और इसका मैं रीपेमेंट करके जो मेरा लिमिट था उसको मैं बढ़ाना चाहा। जब मैं रीपेमेंट किया तो ब्रांच वाले मेरा जो लिमिट है वो इंक्रीज़ कर दिए। मेरा लिमिट इंक्रीज़ किए तो मुझे तो पैसा की ज़रूरत था, तो इसलिए मैंने फिर से अप्लाई किया कि जो मेरा लिमिट जो इंक्रीज हुआ है वो मुझे मिल जाए। उसमें क्या हुआ कि जो मेरा लिमिट था वो पच्चीस सौ रुपये बता रहा था, तो मैं उस पूरे पच्चीस सौ को विड्रॉ करना चाहा। तब इसमें मुझे एक प्रॉब्लम आ गया। प्रॉब्लम ये था कि जब मेरा जो लोन था वो रिव्यू में चला गया तो वहाँ से उन लोगों ने रिजेक्ट कर दिया इसे। रिजेक्ट होने के बाद मैंने फिर से अप्लाई किया। तब क्या हुआ कि फिर जब मैं दोबारा अप्लाई किया तो फिर रिव्यू में गया और फिर उसे रिजेक्ट कर दिया गया। और मुझे यहाँ पैसों की नीड थी, इसलिए मैं अप्लाई पे अप्लाई किया जा रहा था। मैं कुछ इसका जो क्राइटेरिया है वो देखा नहीं, नहीं इस, कभी इसका टर्म एंड कंडीशन मैंने रीड किया है। तब मैं तीसरी बार फिर अप्लाई कर दिया। जब मैं तीसरी बार अप्लाई किया तो जो है मुझे एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो गया इसमें। आप यहाँ देख पा रहे हैं कि जो मैं यहाँ पे कुछ अमाउंट इसका यूज किया है और फिर उसे रिपेमेंट कर दिया है। लेकिन मुझे इस बार एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम सामने आ गया और मेरा जो था वो इसमें क्या हुआ कि मैं आपको दिखाता हूँ मेरे साथ इसमें क्या हुआ। तो अब मैं जब अप्लाई नाउ पर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ मुझे यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है, तो sorry we can't offer you a loan right now, please try again in one seventy seven days. हालांकि मुझे तीन दिन पहले मिला था, यहाँ पे वन एट्टी डेज था, यानी छः मंथ। तो आप लोगों को मैं वीडियो में अपने यही बताने की कोशिश किया हूँ कि अगर आपको ये पेमेंट नहीं कर रहा है या रिव्यू में जाने के बाद आपको रिजेक्ट कर दे रहा है तो इसमें बार बार अप्लाई ना करें, नहीं तो आपके साथ ऐसा हो सकता है आपका भी अकाउंट ये लोग ब्लॉक कर देंगे और आपको जो है प्रॉब्लम यहाँ पर आ जाएगा। तो आपने यहाँ पर देखा कि मेरे साथ क्या प्रॉब्लम हो गया। अभी मैं यहाँ पे दिखाऊँ तो देखिए यहाँ पे सिंपली जीरो लोन अमाउंट दिखा रहा है। जब मैं अप्लाई नाउ पर क्लिक करता हूँ तो ये शो हो जाता है। जब आपका ये लोन रिजेक्ट कर देता है तो फिर दोबारा अप्लाई ना कीजिए, वेट कीजिए। जब ये ऑफ़र आपको करें, मैसेज करें कि हाँ अब ले लीजिए, तब आप इसमें अप्लाई करें और आसानी से अमाउंट मिल जाएगा। और जो इसका पेमेंट है वो टाइम पर करते रहें, इसका लिमिट है जो अपने आप इंक्रीज होता चला जाएगा। तो हम आशा करते हैं कि आपका जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पर सॉल्व हो गया होगा और जो आपका कन्फ्यूजन था जो इसमें हमने सॉल्व करने की कोशिश की है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।